अस्सलाम वालेकुम, Haris Hanif here from Tabanez School of Accountancy. आज जो मेरी इस वीडियो का मकसद है that is to address something related to paper PM F five performance management. देखिए, सबसे पहले आप परफॉर्मेंस मैनेजमेंट का जो पेपर है उसके एग्जामिनेबल कंटेंट्स की डायनामिक्स को समझने की कोशिश करें। ये जो वीक है, इस वीक में आपको work hard नहीं work smart करना है। कौन से एरियाज़ हैं जिस पे आपको ज़्यादा एम्फेसाइज करना है रिवीजन के लिए। देखिए, दो सी आर क्यूज़ आते हैं। एक सी आर क्यू तो आपके पास आता है परफॉर्मेंस मेजरमेंट के एरिया से, जिसमें आपके पास एक जनरल परफॉर्मेंस असेसमेंट्स है, तीन मॉडल्स हैं आपके पास जैसे V F M, building block model और balance score card, R O I, R I divisional performance में, और एक है आपके पास टॉपिक ट्रांसफर प्राइसिंग। अच्छा, ट्रांसफर प्राइसिंग में थोड़ी सी कॉम्प्लेक्सिटीज़ होती हैं तो स्टूडेंट्स क्या करते हैं उसको स्किप कर दें अमूमन, तो आपको चीज़ें स्किप नहीं करनी है। देखिए, कोई भी एरिया आपको छोड़ना नहीं है। इस वीक में यानी कि आज और कल में आ, मेरी जो सजेशन ये है कि आपका पीएम का सेक्शन, परफॉर्मेंस मेजरमेंट का section must be revised at the top priority, क्योंकि इसमें ट्वेंटी मार्क्स के सी आर क्यूज़ आते हैं। और एक चीज़ ये है कि आपने उन चीज़ों को या तो टाइप करके और स्प्रेडशीट पे सैम्पल बेस पे आपने काम करना है, क्योंकि you have to perform the C R Q on the platform, यानी कि इस स्प्रेडशीट पे और वर्ड के ऊपर। और सेकेंडली, तीन केस ओ टी क्यूज़ आती हैं। एक केस ओ टी क्यू जो है वो आपके पास आती है फ्रॉम the costing area, यानी कि जिसमें activity, target, life cycle, throughput accounting, environmental accounting, उसके अंदर आपके पास एक चीज़ आती है। तो आपका जो नेक्स्ट स्टेप होना चाहिए वो होना चाहिए उसका कॉस्टिंग का एरिया। बुक पढ़ने का टाइम नहीं है इस वक्त, इस वक्त रिवीजन का टाइम है। हाँ, चैप्टर की समरी ज़रूर देखें। परफॉर्मेंस मेजरमेंट की इस वक्त बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बुक में जनरल चीज़ें लिखी होती हैं। You have to you have to deal with the cases, so you should have the ability to deal with the case studies. तो ज़्यादा से ज़्यादा केसेस के ऊपर आपने प्रैक्टिस करनी है। सेकंड पे आपने कॉस्टिंग के ऊपर आनी है, उसकी आप चैप्टर की समरी पढ़ लें और अपनी ऑफिशियल एग्जाम किट्स की हर चीज़ हर चीज़ जो है related to the case O T Qs वो आपने लाजमी अटैम्प्ट करना है ऑफ the costing area. फिर इसके बाद आपकी नेक्स्ट स्टेप होना चाहिए रिवीजन के लिए of the I T area. I T का एरिया जो है वो एम सी क्यूज़ में आ सकता है, और अगर तो वो सी आर क्यू में आएगा, फॉर एग्जांपल जैसे इंफॉर्मेशन सिस्टम है, M I S, E R P S, क्योंकि आजकल जो ACCA के जो एग्ज़ाम्स होते हैं वो रियलिटी बेस्ड होते हैं। जो नाउ डेज जो सिचुएशन चल रही है that is I T based. तो हो सकता है कि आपके पास जो I T का एरिया है वो परफॉर्मेंस मेजरमेंट के एरिया के साथ मर्ज होके आ जाए कि आपको परफॉर्मेंस जज करनी है। How can you use the E R P S, enterprise resource planning system, जिसमें आपके पास बिग डाटा का टॉपिक मर्ज हो सकता है कि उस डाटा को एक्सट्रैक्ट करके बिग डाटा को एक्सट्रैक्ट करके आपने किसी भी इदारे की परफॉर्मेंस को जज करनी है। थ्योरी में राइटिंग कंटेंट्स बहुत मैटर करते हैं कि किस तरीके से आपने अपने आंसर्स को ड्राफ्ट करना है। जो मेरे स्टूडेंट्स हैं जो देख रहे हैं उनको तो बेहतर आइडिया है कि जिस तरीके से मैंने मैटर और जो जो चीज़ें जोड़ने के तरीक़ेकार सिखाए उसको आपने प्रैक्टिस करनी है। बाकी जहाँ से भी आपने स्टडी की होगी, टीचर ने आपको बहुत अच्छे तरीके से गाइड किया होगा। मैं सिर्फ आपको इस वक्त रिविजन पर्पज़ के लिए गाइड करने की कोशिश कर रहा हूँ। फिर उसके बाद आते हैं next areas, budget, variance, learning curve, C R Q आ सकते हैं, हम इसमें कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते। लेकिन पहले आप एम सी क्यूज़ पे फोकस करना, फिर सी आर क्यूज़ के ऊपर आइएगा और कोई भी एरिया आपने छोड़ना नहीं है। डिसीजन मेकिंग के अंदर लीनियर प्रोग्रामिंग, सी वी पी, उसके ग्राफ्स ड्रॉ करने को नहीं आएंगे, but you have to, you have to interpret कि उस ग्राफ में वो लाइन क्या कह रही है, प्रॉफिट वॉल्यूम चार्ट में क्या कह रहा है, वो आइसो कंट्रीब्यूशन की लाइन से दूर पॉइंट ऑप्टिमल पॉइंट कैसे है, शेडो प्राइस क्या चीज़ है, एंड ऑल that stuff, वो चीज़ें आपको आनी चाहिए। And any area can be examined. और एक और मेरी आपको एक एडवाइस अच्छी सी कि कोई एरिया स्किप मत कीजिएगा। सेकेंडली, आप ACCA की वेबसाइट पर जाएं, उन्होंने जो रिसेंट एग्जाम क्वेश्चंस अपलोड किए हुए हैं 2021, 2020 के, लाजमी उसको अटेम्प्ट करें। और एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव ACCA की तरफ से भी ये है कि उन्होंने रिसेंटली मॉक पेपर भी इंट्रोड्यूस किए हुए हैं। आप अपने प्लेटफॉर्म पर जाएं, उन मॉक पेपर्स को अटेम्प्ट कीजिए और उसके जो आंसरिंग स्क्रिप्ट है उसको लाजमी चेक करें। और हाँ, वन मोर इंपॉर्टेंट थिंग, दो से तीन रिसेंट एग्जाम रिपोर्ट लाजमी पढ़नी है आपने। दो से तीन रिसेंट एग्जाम रिपोर्ट्स लाजमी पढ़नी है। उसकी रीज़न क्या है कि एग्जामिनर ने वो वीक पॉइंट्स हाईलाइट किए हुए हैं कि वो मिस्टेक्स जो यूजुअली स्टूडेंट्स करते हैं, आप उनकी मिस्टेक से सीखें और वो मिस्टेक आपको रिपीट नहीं करनी है। Now wish you all the best for the exam. ठीक है, तो जो मैंने तरीक़ेकार आपको बताया उससे आप रिवाइज करने की कोशिश करें and try to work smart, not not work hard. ठीक है, you have to just recap of the, you have to do a recap of the topic and do as maximum as question as possible. And secondly, specimen exam की एमसीक्यूज लाजमी करें। अच्छा हाँ, one more important thing, time series और कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन का जो टॉपिक है वो भी इन्होंने लास्ट जो सितंबर सेशन है वहाँ से इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था ACCA ने, तो उसकी you can expect दो तीन एमसीक्यूज। ठीक है, उसको भी आपने स्किप नहीं करना है। बाकी I wish you, I really wish you people good luck for your exams. ठीक।